कुदवाली पुलिस थाना अंतरगर्द एक मारपिट का मामला उजा करुवा है जहाँ शहर पुलिस के हवालतार और उसके भतिचे पर अरसामाजिक दत्वों ने जान लिवा हामला किया मामली का संग्यान लेते वे कुदवाली पुलिस ने आरोपी को गिरफता किया है दैसल कोदवाली थाना परिसर में शहर पुलिस के हवालतार और उसके भतिचे पर अरसामाजिक दत्वों ने जान लिवा हामला किया है पलिस ने आरोपी श्रीरतन फुले नारी को गिरफता किया है उसका साती वैपो गनेश राव ने गनेश नकर कोदवाली से फरा है आरोपी अपराजिक प्रव्रुती के है वर अविवार की राव गनेश नकर में राजिव गांदी उद्दान की पास शराव पेरे थे इसे दोरान तिरंगा चोग सकर दरान निवासी यश देवराव ठोकर वहाँ पोचा उसका आरोपियों से विवाध हो गया सिर और सिने पर वार करके गंबिर जक्मी कर दिया और फिर सिने में चाकू भी खोब दिया यश ने फोन करके घटना की सुचना अपने चाचा सुनिल ठोकर को दी सुनिल क्राइम ब्रांच की युनिट चार में हवालदार की पट पर तैना थे उन्हें यश खोन से लट पर जमीन पर बड़ा नजर आया वहाँ चाकू से लेज आरूपी भी मौचुद थे सुनिल ने आरूपियों को यश पर हमला करने की वज़ा पूचे इससे आग बबुला होकर आरूपियों ने सुनिल पर भी चाकू से हमला कर दिया पुलिस कर्मी तथा उसके भतिचे पर हमला होने से पुलिस में खलपली बज़ गई आला अधिकारी तथा कोतवाली पुलिस मौके पर बहुच गई उसने हद्या की प्रयास तथा हमले का मामला दज गया है यश के हालत गंबिर होने से उसका बयान दज नहीं हो पाया है वहाँ पे त्री रत्न फुले और वह भोश्रावने ये दो लोग चर्चा करते बैठे थे दोनों की एक दुसरे के तरफ देखने के वज़से उनमें गाली को लोच करना होना शुरू हो गया बाद में दोनों अपने हाता पाई के उपर आ गई जगडा बढ़ते हुए जगडा बढ़तों के जखने होगे चांचा बिच मैं आये तो तो उनके उपर भी परलि भी वार्ट किया तो कंभी जखने हो बहें चाचा के कमबड़न देने में के बाद कंपल्ण व्यर्जों हुए अर्क ऊर्म को हिरासे ले ले है लिया इस पुलिस कार्वाई शूरू है एक दुसरे को घूर के देखते हुए ये जगडा आगे बड़ा है चाचा का नाम सुनिल ठवक कर है और दोनों धायल है उनके उपर इलाज शुरू है क्यामरा परसन अकलेश भारतवास के साथ मनिश टेमरी के रिपोट